एक married औरत का यंग लड़के सेफिर होता है पर उसके husband को पता जल जाता है इसके बाद हमारी movie की story एक बड़ा सा turn लेती है आज मैं आपको unfaithfully 2002 की thriller romance movie explain करने वाला हूँ explanation के last में मैंने इस movie का analysis और alternate ending भी बताया है इसलिए explanation को आप untuck देखना तुसलिए इसे explain करना start करते है movie start होती है और एक family हम देखते है जिसमें mother, father और उनका एक छोटा सा बेटा है mother का नाम Connie और father का नाम Ed यह दोरों हमारे main character है movie के first scene में हमें morning दिखती है और सब लोग busy है Connie अपने sun के लिए breakfast वेकर ready करती है और Ed भी काम के लिए जाने के लिए ready होता है इंदनों का बेटा जिसका नामे Charlie उसका birthday आने वाला है birthday decoration का सामन Connie गाव में जाकर आज लेकर आने वाली है actual my family सबन में रहती है सबब का मतलब city के बाहर एक बड़ी सी जगा पर अलग-अलग घर build की होते है यह village की तरह होता है और इसे village कोई बोल नहीं सकता जिन लोगों को city की pollution से दूर रहना है वो यहाँ घर भाई करते है इसके बाद हम देखते है कौनी train से city में जाती है सब सामान में गरलाती है आज जो weather है यह बहुत ही खराब है बहुत बड़ा तूफान आया हुआ है अचानक से तूफान और भी बढ़ जाता है कौनी स्टीट से जा रहे होती है और उसके सामने क्या है आगे क्या है कुछ भी उसे दीखनी रहा एक लड़के इसे वो टकरा जाती है यह हमारा और एक मेंन क्यारेक्टर है जिसका नाम है पॉल पॉल के हाथों बहुत सारी बुक्स थी जो सब अब किर चुकी है कौनी के हाथ में सब डेकोरेशन का सामान था वो भी यहाँ बाद चला गया है पॉल कौनी का सब सामान इकटा करता है और कौनी भी उसके बुक्स उठाने में उसे हिल्प करती है कौनी गिर गई थी तो उसके बेर पर चोट आ चुकी है पॉल उसे हैता है कि मेरा घर उपरी है तुम आकर बैंडेड वेगर कर सकती हो कौनी को जल्दी से टैक्सी लेकर घर जाना है पर उसे टैक्सी मिल भी नहीं रही पॉल भी टैक्सी के लिए कुशिश करता है पर कोई भी नहीं रुखता कौनी पहले hesitate कर दिये पर फिर पॉल के चाम को देखकर वो उसके apartment में जाने के लिए ready हो जाती है पॉल के apartment में बहुत सारे books होते कौनी उसे पुछती है इतने सारे books तुमारे पास क्यों है क्या तुम writer हो पॉल कहता है कि नहीं मैं book dealer हो कौनी फिर bathroom जाती है और अपने जखम पर bandit वेगरा लगाती है भार आकर वो पॉल से कहती है तुमारा house बहुत ही beautiful है पॉल कहता है कि यह मेरा नहीं है यह मेरे friend का है जो अब Paris में है तो यहाँ वो रह रह रहा है पॉल ने कॉनी के लिटी वेगरा बनाई हुई है पर कॉनी को ज़ल्दी घर जाना है कॉनी अपने बेटे को call करती और कहती है कि हाथ ज़रा वो लेट हो जाएगी कॉनी फोन पर ही बात करी है तब ही पॉल एक गरम कपड़ा उसकी वोन पर लगाता है कॉनी अप पॉल को goodbye कहती है पॉल उससे कहता है कि जाते जाते अपने लिए एक तुम book लेकर जाओ एक specific book वो कॉनी को देता है और उस book में एक page उसे पढ़ने के लिए कहता है इस page की ये summary है कि हमारे पास जो ये moment है यही हमारी life है इसी movement में हमें सब कुछ जी लेना चाहिए इसके बात कॉनी यहां से चली जाती है इस scene में Paul और कॉनी के बीच में obvious सा एक tension हम देखते है next scene में हम देखते हैं कि कॉनी घर पर है थोड़ी देर में 8D भी घर पर आता है उसके पेर पर जो छोट लगी है इसे देखता है और इसके बारे में पूछता है कौनी उसे सब कुछ कहती है वो कहती है एक अच्छा लड़का था जिसने मुझे बहुत हेल्प कि एड मजग मजग में कहता है कि क्या वो handsome है उसके बाद उससे कहता है कि उसने तुम्हें इतने help किये उसे एक wine की bottle वेगर भेज़ दो रात में हम देखते है कि एड ने एक नया वीडियो कैमेरा भाय किया है कौनी के साथ इसे वो ट्राय करता है और रात में एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है फिर से अगला दिन आता है इस वामिली का जो रूटीन था यानि कि उनका बेटा चारली स्कूल जाता है एड आपने काम पर जाता है इसे तरह से चलता है कौने फिर पॉल ने उसे जो गुट दी ती यह उपन करती है और उसमें से पॉल का नंबर निकलता है कौनी फिर सिटी में आती है, स्टेशन पर आकर पॉल को कॉल करती है पूछ से कहती है कि तुम्हारा exact address क्या है, मुझे तुम्हें वाइन वेगरा भीजनी है पॉल कहता है कि तुम हो कहा कौनी अपनी location उसे कहती है, तो वो कहता है कि यहाँ आजाओ, मैं तुम्हारे यहाँ कॉफी वेगरा बनाऊंगा कौनी पॉल की यहाँ पोछती है, पॉल उसे कॉफी के लिए पूछता है कौनी उसे कहती है कि वो जरा हरी में है, आसपास घर में वो दिखती है तो Brilบिय में लिकी हुई एक बूख वहा है, इसे वो फिल करती है वाल भी उसके पास बहुत जाता है, उसके बहुत ही वो करीब है उसका हाथ लेकर इस बूख को फिल करने के लिए उसे कहता है इसमें क्या लिखा हुआ है, यह पढ़कर उसे सुनाता है कौनी को यहाँ होना गलत लगता है तो वहाँ से वह चली जाती है इसके बाद हम देखते है कि कौनी एड से मिलने के लिए आती है एड के लिए वो एक प्रेजेंट भी लाती है एड अपने काम में बहुत ही बीजी है पर फिर थोड़ा सा टाइम निकालता है और स्वेटर वे पहनता है रात में दोनों यह जब डिनर करते है तो एड को लगता है कौनी ज़र्गोई खोई-खोई सी है अगली दिन कौनी फिर से पॉल से मिलने के लिए आती है पौल से देखकर सप्राइस्त होता है वो एक सउंग लगाता है और कौनी से पूस्थता है क्या हम डांस करे कौनी भी इसके लिए मान जाती है यह तुनों डांस करते है और पॉल केता है तुम्हारी आइस बहुत भी ब्यूटिफुल है कभी भी इसे बन करकर माद स्वया करो कॉनी रियलाइस करती है कि जो भी वो कर रहे हैं यह गलत है और कहती है कि MIFTAK थी वो आप जाने के लिए Rlasses होथी है पॉल उसे केता है कि क्या सही क्या गलत इसवा अब बुछ भी नहीं होता चीजे हम करते हैं अब नहीं करते हैं इसमें जाद से निकल पिछाती है पर उसका कोट पीछे रह गया था कौनी अपना कोट लेने के लिए फिर से वापस आती है तो पौल उसे जकड लेता है कौनी रेजिस्ट करती है पर फिर भी ये दोनों इंटिमेट हो जाते है पौल के यहाँ से कौनी चब घर पर आती है तब पूरे रस्ते में उ जाए मेरे वाइब के साथ उसने बात क्यों गया एड बंडर करता है कौनी मुसे जुट क्यों भूली एड घर पर आकर अपना-पना काम करने लग जाता है जब कॉनी उसे पास आती है तो पुछता है क्या तुम उसे प्यार करती हो कॉनी कहती है क्या अफकोस करती हो यह कैसा silly question है इसके बाद हमें कुछ दिन दिखाये जाते हैं इन दिनों में कॉनी को पॉल की call आते है एड़ी की इस से उपर नजर है कॉनी अपने family के साथ जैसे दोनों लंज के लिए जाते है कॉनी जरा डर रही है क्योंकि यह दोनों public में public में अगर एड़ के किसी फ्रेंड ने वेगरा उन्हें देख लिया तो यह problem हो सकता है इसे रेस्टार में दो फ्रेंड जगड रहे है कि बिल कौन देगा पॉल केता है कि इस पर हम बेट लगा अगर लेफ्ट वाले पैसे दिये तो हम यही रुकेंगे और लेफ्ट वाले पैसे देता है पर हम देखते हैं कि जो दोनों फ्रेंड जगड रहे थे इसमें से एक फ्रेंड एड का था जब कौनी घर आकर बात लेती है तो पॉल ने उसकी बॉड़ी पर फूल बनाया था इ है वहां से बहाना करकर निकल जाती है नेक्स दिन हम देखते हैं कि एड कौनी से बात करता है कौनी के साथ उसे लंच करना है कौनी ने पॉल से मिलने के लिए न्यू ड्रेस बाई किये यह भी एड यहां देख सकता है कौनी पॉल से मिलना जाती है तो सब बहाने बनाती है क कौनी कहती कि मुझे रेडी होने के लिए टाइम लएगा पर एड रूखने के लिए भी रेडी है कौनी को आड़ा आता है उसे कहती कि आज मेरी फेशल की अपॉइंटमेंट है इसलिए उसे जाना पड़ेगा एड उसे किस प्लेस पर वह जाने वाली है यह भी पूछ लेता ह कौनी के पास आकर कहता है कि तुम इतनी ब्यूटिफुल हो तुमें कोई फेशल की जरूरत नहीं है इसके बाद वह चला जाता है ओफिस में आकर कौनी जीज जगा पर फेशल करने वाली थी है उस जगा का नंबर निकाले कर उन्हें कॉल करता है यहाँ उसे पता चलता है क कौनी की कोई भी अप्वांटमेंट नहीं है उसका अब स्ट्रॉंग हो चुका है कौनी पॉल्ड की अपरमेंट के बाहर ही है पर उसे इसकी दो फ्रेंड्स मिल जाती है यह सब बहुत दिनों बात मिली है तो उसकी फ्रेंड से कहती है कि चलो हम कॉफी के लिए चलते है कौ कोई एक्स्क्यूस लेकर रेस्टृम में जाती है और यहां पर कौणी और वह दोनों इंडमेट हो जाते है। कौणी की फ्रेंद्स ने भी पॉल को देखा था एक दोनों फ्रेंट्स बात किरी है कि अगरan mínवील के साथ हुआती दूसरी फैंड कहती है इसा बोलना भी गलत है यह अफेस वेगरा इनका अंत कभी भी सही नहीं होता कोई ना कोई तो हर्ट होई जाता है और इससे भी वस अपने हस्बंड को पता चल सकता है उनके फ्रेंड एक्सपरियंस से बोल रही है कौनी भी इस पर सोचती है और उसे भ अगर हम एक दूसरे से बॉर हो गे तो अभी एंड हो जाएगा को खेत यह कि हमें समें तुम्हारे चाल भी बालब हो जाती हो इसके बात यह मुझे पहले ही बता देना चाहिए था एड पुरे वर्ड में उसे कोई चीट करे इसे वो बहुत हेट करता है वीर उसके फरेंड को fire कर देता है एड का फरेंड fire होकर गुझसे-गुझसे में उसे कह được कर जाता है कि यह सब बात है मुझे क्यों तुम कह रहे हो लेता है यही दिनों में कॉनी जब पॉल की साथ है तो बहुत ही लेट हो जाती है आज उसे अपने सन चारली को स्कूल से पिक अप करना था और वो करनी पाई उसे फिर रेलाइज होता है किस तरह की वो मदर है वो बहुत रोती है एड़ जब अपनी डिडिक्टिव से मिलता ह एं तो सब फोटो कॉनी और पॉल की उसे दे देता है एको डुसरे के साथ सो रहे थे उसकी भी फोटो इसमें है कॉनी सिटी में अपनी ग्रोसरिस लेने के लिए आती है, तब रस्ते पर वो Paul को एक दूसरी औरत के साथ देखता है, यह बहुत ही गुसा हो जाती है और Paul को उस लड़की के साथ ही कनफरंड करती है, और उसे अपने अपार्मेंट तक ले कराता है, Paul उसका गुसा करने के लिए डारेकली उसे जक्कड लेता है कौनी बहुत रेजिस्ट करती है पर फिर भी एक दूसरे के साथ ही इंटीमेट हो जाते है एड को पता है कि पॉल रहता का आए तो डारेकली उसके आपार्मेंट तब पहुच जाता है वहाँ पर सीकुरिटी सिस्टम है तो एड डारेकली अंदर नहीं गुच सकता एक आदमी बिल्लिंग से बाहर आता है तो डोर ओपन है तो एड भी इस डोर से अंदर गुच जाता है डोर नौक करकर कहता है कि क्या तुम पॉल हो एड अपने आपको इंट्रडूस कराता है घर में आता है और सब को चीजे देखता है पॉल उसे ड्रिंग के लिए पूचता है एड पॉल से पूचता है कि तुम मेरे वाइफ से कैसे मिले थे पॉल उसे बताता है फिर एड रियलाइज करता है कि कौनी को जिस दिन चोट आई थी वही वो दिन था जब वो पॉल से मिली थी उसे ने कौनी को कहा था कि वो पॉल को एक wine की बोटल दे कर आ है एड〜 Paul से कहता है कि हम एक बेटा भी है क्या कॉनि ने तुम्हें उसके बारे में बताया था बोल क्यता है कि हम सर में रहते हैं पूल क्येता है कि सर्व ५मस .. में रहना क्उनीक जाता है उसके आखों के सामने सब अनेरा आने लगता है वो समझनी बाता है कि उसे करना क्या चाहिए बहुत ही गुस्सा हो चुका है ये किफ्ट लेता है और डारीगली पॉल के सर में दे मारता है सर पर दो चार बार लगने के वज़े से पॉल वही मर जाता है एड को थोड़ी देर में रियलाइज होता है कि उसने किया क्या है अब इस मर्डर को वो कवर अप करना चाता है इस फ्लैक्ट से अपने फिंगर प्रिंट से किरा हो सब कुछ मिटाता है पॉल के फोन पर कॉनी का वोईस मैसेज आता है जो एड सुनता है इसमें कॉनी सखेती है कि जो भी वो कर रहे है ये गलत कर रहे है अब कॉनी फिर से पॉल से मिलने के लिए नहीं आने वाली वोईस मैसेज सुनकर एड को ज़रा अच्छा लगता है इसके बाद पॉल के हाँ एड सब कुछ साफ करता है, कारपेट में उसे व्रैप करकर अपनी गाड़ी में रखता है एड के वेटे का स्कूल में आज पुफाउमंस है, तो लेट हो चुका है, तो वही गाड़ी लेकर वो स्कूल में भी पहुच जाता है आज वो बहुत ही डिस्टरब्ड है, उसने अभिया भी जो किया है, उसे के बारे में सोचता रहता है कौने उसे पुछ थी है, क्या हुआ है, पर उसे वो कुछ भी नहीं बताता इनके बेटे का प्रोग्राम खतम होता है, पारकिंग में जब और गाड़ी निकालते हैं तब इनके गाड़ी को कोई टकरा देता है, हमें पता है कि गाड़ी के डिक्की में बौल की लास है बहुती close encounter से यह बच जाता है रात में फिर एड गस्णा डानने की जगा पर आता है और इस body को dispose कर देता है Paul ने एड से कहा था कि कौनी को सबम में रहना अच्छा नहीं लगता तो एड वैंडर करता है अगली सुबह कौनी से पूछ भी लेता है क्या तुम्हें यहां रहना अच्छा नहीं रखता अगर तुम चाहो तो हम कई और move हो सकते है कौनी इस पर मना करते थी वो कहते हैं कि यह क्या तुम बात कर रहे हो एक-दो दिन गुजर जाते हैं और हमें दिखता है कौनी के घर पर पुलिस आते हैं पुलिस कौनी को बताते हैं कि पॉल मिसिंग है, वो कौनी के पास है, क्योंकि पॉल के अपार्मेंट में कौनी का नंबर और नाम उसने लिखा हुआ था। कौनी के थी है, यह बुक डिलर था, उससे मैंने बुक पाई कियोगी, इसी वज़े से मेरा नाम नंबर वहा होगा। कौनी का बेटा चारली पुलिस को देखकर बहुत एकसाइड होता है, जब कौनी एड और चारली बहार आककर लंज कर रहे हैं, तो चारली कहता है कि आज पुलिस आये थे, एड ज़रा डलता है और गौनी से बुचता है कि पुलिस क्यों आये थे, कौनी के थी है कि ऐसी पुलिस ने एक बार पार्मेंट के सामने अपनी गाड़ी पार्ख की थी और इलीगली पार्ख करनी की वज़े से उसे एक टिकेट भी मिला था एड भी आ है और हो समझ जाता है कॉनी का जूट पकड़ा जा चुका है पुलिस को कहता है कि मेरी वाइफ ने तुम्हें 24 सब बता ना था वो सब कुछ बता दिया है अब हम जादो तुमसे बात नहीं करना चाते हैं एड के यहां से जाने के बाद कॉनी डर कर बहुत रोती है कि एड के शड में कॉनी को उसकी और पॉल की फोटोज मिल जाती है यह वही फोटोज है जो डिलिट्टो ने एड को दी थी कॉनी को पता जल चुका है कि एड को उन दोने के बारे में पता था घर पर जब वो आती है तब ये फ्रेंड के साथ डिनर कर रहे है एड हमेशा कौनी को सुनो क्लास की गिफ्ट देता है कौनी ने पॉल को जो गिफ्ट दिया था वो गिफ्ट एड फिर से अपने घर में ला चुका है एड के फ्रेन ये गिफ्ट देख रहे होते है तभी कौनी को पता चल जाता है कि उसने पॉल को जो गिफ्ट दिया था वो एड फिर से वापस ला चुका है इसका मतलब है एड पॉल से मिलने के लिए गया था वो रेलाइस करती है कि पॉल को एड नहीं मारा होगा रात में डर कर वो उसे बुछती है कि तुमने क्या किया है एड भढ़क जाता है और कहता है कि तुम मुझे पता कि तुमने क्या किया है तुम बार-बार मुसे जोट बोलती रहे तुमने कभी भी इस फैमिली के बारे भी भी नहीं सोचा, तुम्हें क्या लगा, मुझे पता नहीं पड़ेगा, मुझे फर्स दिन से शक हो गया था, मुझे उसे नहीं मारना था, मुझे तो तुम्हें मारना चाहिए था, कौनी ये सब सुनकर बहुत रोती है, ये दोनों जगड रहे थे, तब उनके बेटे को भी लेशन दे रहा है, कौनी फिर से उसी गिफ्ट को देख रही है, इस गिफ्ट के नीचे एड ने एक नोट लिखी थी, ये कौनी ने पहले कभी पड़ी नहीं थी, इस नोट में लिखा था, कि मेरे हर दिन का हाइलाइट सिर्फ तुमी हो, तुमी मेरे लिए सब कुछ हो, और अब पच्ताव करने से कुछ भी बदलने नहीं वाला, एड उसे माफ कर देता है, उसके पास आकर बैठता है, कौनी उससे पुछती है, कि अब हम क्या करेंगे, एड बोलता है, कि मैं अपने आपको पुलिस के हवाले कर दूँगा, कौनी के दी कैसा मत करो, उन्हें कु कौनी एड और उनका बेटा, यह सब फंड रेजर के लिए आते हैं, जब वो घर वापस आ रहे हैं, तब कौनी और एड एड एक दूसरे से बात करते हैं, कौनी एड से गेती है, हम सब कुछ बेच सकते हैं, और अलग कंट्री में जा सकते हैं, वहाँ पर बीच के पास कौनी एड को करना है, इसमें दो एंडिंग्स हो सकती है, इसमें पहली वाली में एड अपने आपको पुलीस के हवले कर देता है, सेकंड एंडिंग में, जैसा कौनी ने कहा था, अलग कंट्री में वो जा सकते हैं, इस मूवी की डिवीडी जी रिलीज हुई थी, जिसमें अल्टरने एंडिंग थी इस अल्टरने एंडिंग में एड अपने आपको पुलीस में दे देता है और कौनी अकली रह जाती है कौनी ने एड को चीट किया और उसके बाद भी वो एक अच्छी लाइव जिना चाहती है एड बहुत ही इतिकल कैरेक्टर था उसे गलाच चीज़े थोड़ी भी नहीं चल दी थी उसका फ्रेंड अलग कंपनीज में जॉब ढून रहा है यही उसे पता चला और उसको भी उसने फायर कर दिया था वो अपनी काम को लेकर बहुत ही सीरियस था और उसे थोड़ा सा फ़े इधर उदर नहीं चलता था और अब उसके खुद के वाइप ने चीट किया था यह वो बैर नहीं कर पाया वो जब पॉल के पास गया तो उसका घुसा कंट्रोल करनी के उसने कोशिश की पर जब उसने गिफ्ट देखा यह गिफ्ट उसके लिए बहुत ही पसनल था और घुसे में आकर उसने पॉल को मार डाला उसने पॉल को मार तो डाला है पर वो बहुत गिल्टी महसुस करता है इस गिल्ट के साथ वो सही से जी नहीं पाएगा कौनी एड से कहती है कि वो नई लाइफ स्टार्ट कर सकते है पर उसने एड पर चीट किया है और वो डिजव नहीं करती इसलिए एड अपने आपको पुलीस में दे देता है तो इसी तरह से इस मुवी की डार्क इंडिंग हो जाती है आज का वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको यह वीडियो अचलागा तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीस इस चैनल को सब्सक्राइब करतीजे और बेल निटिवेशन आइकोन दबाना में मत पूलिए फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिए